अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब? I hope सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। जी यहाँ पे आज आपकी अभी करी थी डिनर, बड़ा स्पेशल सा डिनर जो है ना वो रेडी करी थी। और स्पेशल इसलिए क्योंकि स्पेशल डे है हमारी जो लाइफ का, हमारी ज़िंदगी का ज़िंदगी का। तो क्योंकि ये आज के दिन जो है ना हमारी Weddinganniversary है। सेवनटीन माशाल्लाह सेवनटीन इयर्स हो गए हैं हमें एक साथ रहते हुए। और बस इसलिए फिर स्पेशल सा डिनर तो बनता था। और यहाँ पे जी मैं करी थी चिकन को फ्राई, क्योंकि ये ऑलरेडी जो है ना वो डन है। और यहाँ पे मैंने आप स्टीम भी कर ले कर सकते हो और वैसे ओवन में भी इसे वो कर सकते हो। तो लेकिन मैंने जी यहाँ पे मैं रेसिपी शेयर नहीं करी आपसे आज, बस जस्ट मैं आपसे जो है ना व्लॉग बस शेयर कर रही हूँ अपनी एनिवर्सरी का कि हमने क्या बनाया और कैसे सेलिब्रेट तो नहीं खैर क्योंकि इतना कुछ किया नहीं है, बस वन डिश ही थी क्योंकि हस्बैंड ने कहा कि बस वही चीज़ बना लो जो हम ना इजीली शौक़ से हम ना खा लें, ज़्यादा सारी चीज़ों का क्या फ़ायदा बस। तो और हमें वैसे भी हम दोनों हस्बैंड वाइफ को rice में ही चीज़ें यानी कि डिशेज़ जो है ना वो पसंद हैं। तो उन्होंने कहा कि आप बस ये Mandi style rice बना लो। तो मैंने कहा चलो ठीक है मैं ये बना लेती हूँ। और वैसे भी आज वैसे मेरे साथ बड़ा यानी कि बड़ा वो हुआ आ, क्योंकि मैंने जो है ना केक जो है ख़ुद बेक करना था और बेकिंग क्योंकि मैं अच्छी कर लेती हूँ ना, तो बस फिर क्या था कि सुबह से लेके रात तक शाम तक ना बिजली गायब थी, तो मैं जो है ना Cake bake कर ही नहीं पाई पाई। यहाँ पे जी मैंने ना तकरीबन चार से पाँच मिनट लगे होंगे चिकन को, तो मैंने इसे ना बड़ा अच्छा सा फ्राई कर लिया था, दोनों साइडों से ही फ्राई कर लिया था। और ये चार पाँच मिनट ही लगे होंगे इसे फ्राई, क्योंकि क्योंकि ये ऑलरेडी डन था। उसके बाद जी इसे मैंने निकाल लिया और rice भी मैंने मेरे तैयार थे, rice भी मैंने यानी कि निकाल लिए थे। और इसी कढ़ाई में ना ये देखें जी मैंने बादाम और किशमिश है ये मैं डाल दूँगी। आप कहोगे इतने सारे ऑयल में आप ही डाल रही है, क्योंकि ये गर्म था ऑयल और मुझे जल्दी भी थी। मैंने कहा अच्छा चलो इसी में ढेर सारे ऑयल में इसे भी ना डुबो डुबो देती हूँ, फ्राई कर लेती हूँ। तो बस इसे मैं इतनी देर फ्राई करूँगी जितनी देर मुझे लगेगा कि ये बादाम जो है ना क्रंची हो गए हैं। तो बस इसे क्रंची ही करना है बादाम को, क्योंकि जो है ना बादाम वो वैसे ही अच्छे लगेंगे, क्रंची अगर होंगे तो क्रिस्पी होंगे। तो बस ये इसीलिए मैंने इस ऑयल में ढेर सारे ऑयल, क्योंकि गर्म था ऑलरेडी, तो वैसे तो ये थोड़े से ऑयल में भी आराम से हो जाते हैं, ती, तीन चार टेबल स्पून में भी हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे गर्म था तो इसलिए भी मैंने ना इसी में डाल दिए। यहाँ पे जो मैंने हो गए थे ये तैयार, यहाँ पे मैंने प्लेटर सेट कर लिया था rice और चिकन का। तो यहाँ के ऊपर ही यानी कि मैंने वो सुट सट दिए थे बादाम और किशमिश। तो ये देखिए जी, और कुछ इसलिए भी वैसे मीठा बनाना था मैंने, लेकिन हस्बैंड ने कहा कि नहीं, केक भी है और आइसक्रीम भी ऑलरेडी हम खा रहे हैं तो इसलिए क्योंकि मेरी सिस्टर ने वो भेजी थी और वो ढेरों ढेर भेज दी थी। अल्लाह उसका भला करे। <laughs> तो वो जो हस्बैंड को होती है ना क्रेविंग मीठे की तो वो ना अब वो आइसक्रीम से ज़रा उनकी हो जाती है। सॉरी, मेरा यहाँ पे गला अचानक से ही ख़राब हो गया। यहाँ देखिए जी फाइनल लुक मेरी जो है मंदी राइस की। और यहाँ पे जी आपकी आप ही निकल लिया था टेबल सेट और यहाँ पे जी ये केक है। जैसे मैंने पहले कहा कि मैंने खुद बेकिंग करनी थी, मैंने खुद केक जो है ना बेक करना था और आपकी आप ही जो है ना अच्छी बेकिंग कर लेती है। क्योंकि इंटरेस्ट होना तो वो फिर बेकिंग भी अच्छी हो जाती है और मुझे इंटरेस्ट है बेकिंग में भी ना। तो यहाँ पे जी मैं कर नहीं सकी और जी ये केक है जो ये आया इमरजेंसी में बेकरी से ही। तो खैर मुझे वैसे मैं देख के चुप हो गई। हस्बैंड भी कह रहे थे बस गुजारा हो रहा है। तो यहाँ जी हमने कहा कि चलो पहले केक जो है ना वो कट कर लेते हैं, खाना जो है ना फिर खा, यानी कि खाना खा के फिर हम केक खा लेंगे। तो लेकिन मैंने कहा चलो पहले केक तो कट कर लेते हैं ना। तो ये जो है ना केक, क्योंकि वो कह रहे थे कि जिस बेकरी से लेकर आते हैं वो कह रहे थे कि ऑर्डर पे अगर आप करते हैं तो हम आपको अच्छा सा केक जो है ना आपकी चॉइस पे कर देते, रेडी कर देते। लेकिन अभी यहाँ पे क्योंकि आज ही गए थे थोड़े यानी कि थोड़ी देर पहले ही तो इसलिए फिर जो पड़ा था बस वही फिर चुप करके ना ये लेकर आ गए। क्योंकि आर्डर में तो फिर वो कहते थे थोड़ा टाइम लगेगा ना, तो वो टाइम था नहीं हमारे पास, इसलिए बस फिर गुजारा गुजारा किया इसी केक के साथ हमने। तो फिर यहाँ पे मैं कह रही थी कि चलो ना दूँ तो हस्बैंड कहते हैं नहीं खाना खा लें, उसके बाद जो है ना केक भी खा लेंगे। तो फिर आंटी के लिए मैंने कहा चलो आंटी के लिए ना निकाल दूँ, यानी कि मेरी सासू माँ के लिए। तो यहाँ पे जी मैंने कहा अपनी सासू माँ के लिए निकाल दूँ, लेकिन फिर उन्होंने भी यही कहा कि नहीं मैं पहले बेटा खाना खा लूँ, उसके बाद ही आप लोगों के साथ ही मैं ना ये केक भी खा लूँगी बाद में। ज़ाहिर फिर उसके बाद ऊपर चाय तो मस्ट है ना, तो इसलिए फिर मैंने दोबारा से फिर उसे पीस को ना <laughs> उसके साथ अटैच करके रख दिया। तो यहाँ जी मैंने खाना जो है फिर मैंने कहा हम ज़रा खाना इंजॉय कर लें। हस्बैंड मेरे भी आ गए थे हाथ शाथ धो के। तो बस फिर अपनी आपी को जो है ना दुआओं में प्लीज़ लाजमी याद रखिएगा। जी मेरे हस्बैंड दे रहे थे मुझे मेरा गिफ्ट जो कि सूट है, और मोस्टली लेडीज़ को सूट वगैरह इन चीज़ों का ही शौक़ होता है, तो मुझे ज़्यादातर सूट ही पसंद है। तो ये मुझे इन्होंने फिर मुझे ना एक सूट ही दिया है। तो ये खाड़ी का था, तो ये आपके आप ही आपको खोल के भी थोड़ा सा चेक करवा देती है कि कैसा कलर है, और आप भी बताइएगा कैसा है। तो वैसे मुझे ज्वेलरी वगैरह का और इन चीज़ों का कुछ नहीं है, बस मुझे ज़्यादा सूट वगैरह का ही शौक़ होता है। तो बस जी आप ये जी, वैसे मेरे हस्बैंड की चॉइस भी बहुत अच्छी है और मुझे हमेशा यानी कि जी जब भी ये कुछ दें तो अच्छा लगता है। बस जी ये था आज का मेरा व्लॉग।